नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूं डॉक्टर वायरा के आप लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूं आपके अपने दोनों के इस यूट्यूब चैनल पे। 26 मई को पूर्णिमा है, लेकिन पूर्णिमा ही नहीं है, ये बुद्ध पूर्णिमा है। अब जब ये बुद्ध पूर्णिमा हो जाती है तो ये पूर्णिमाओं में एक बड़ी पूर्णिमा हो जाती है, इसका महत्व ज़्यादा हो जाता है। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं बिलीव इन कर्मा। हाँ जी, आ गए आप। बहुत ही बड़ी पूर्णिमा है बुद्ध पूर्णिमा। विष्णु जी को प्रसन्न करने के लिए पूर्णमासी के व्रत करे जाते हैं। चंद्रमा आसमान में पूरा होता है, फुल मून होता है, मन बड़ा प्रसन्न होता है, बड़ी पॉजिटिव एनर्जीज हमारे आसपास होती हैं। जो भी लोग पूर्णमासी का व्रत उठाना चाहते हैं वो 26 मई पूर्णमासी पर बुद्ध पूर्णिमा से उठा सकते हैं। आज गंगा स्नान करने का विशेष महत्व होता है, लेकिन अगर आपके आसपास का माहौल अच्छा है तब भी मैं आपसे कहूँगी गंगा जल घर में डाल के स्नान कर लें तो बहुत अच्छा रहेगा। आज विष्णु जी को पीले फूलों की माला, पीले वस्त्र पहनाएं, पीले फूल अर्पण करने के साथ साथ इत्र ज़रूर लगाएं। आज आंवले का दान करना, आंवला खाना, आंवला शिवलिंग पे अर्पण करना, इसका विशेष महत्व है। खासकर 11 आंवलों पर राम लिखकर हनुमान जी के पास रखकर आना चाहिए, लेकिन गलती से भी हनुमान जी के चरणों में मत रखिएगा, आप उनके आसपास रखिएगा किसी ऊंचाई चीज़ पर। आज आप अगर आंवले पानी में डालकर नहाते हैं तो आपकी तबीयत ठीक होती है। आज आंवले का दान भी ज़रूर करें। आज आपको खुश रहना चाहिए। आज अपने घर में मैजिक वाटर ज़रूर छिड़कना चाहिए। आज आपको अपने घर में कपूर लैंप ज़रूर जलाना चाहिए। आज मंदिर में कपूर का दान ब्राह्मण को भी ज़रूर करना चाहिए। आज दूध पानी में डालकर स्नान करना चाहिए, यानी कि ये सब कब करना है आपको? 26 मई को, जिस दिन पूर्णमासी है। आज 26 मई के दिन अगर आप गंगा स्नान करते हैं तो ये एक शाही स्नान की तरह होता है, लेकिन अगर आप हरिद्वार के आसपास हैं या गंगा जी के आसपास हैं तो ही करें, लेकिन स्पेशल जाकर ना करें। आज बहुत ही अच्छा और ख़ास दिन है। इसकी बात, इसके साथ साथ इस बात को भी समझिएगा कि मई के महीने में गर्मियों में गंगा स्नान पे बच्चों की छुट्टियां होती हैं, लोग बहुत ही ज़्यादा जाते हैं, लेकिन पिछले 2-3 महीने से लगातार लॉकडाउन चल रहा है और पिछले साल भी इन दिनों में लॉकडाउन चल रहा था, तो गर्मी की छुट्टियाँ तो अपने आप में भी चल रही हैं। अपनी गलतियों की माफ़ी मांगनी चाहिए। पूर्णमासी पर आपको मैं बता दूं कि चंद्रमा के दर्शन करना, चंद्रमा में बैठकर भोजन करना, चंद्रमा को देखना, चंद्रमा के खड़े खड़े गोल गोल परिक्रमा करना, चंद्रमा को दूध का अर्घ देना, चंद्रमा के सामने चंद्रमा के मंत्र जाप करना, चंद्रमा के सामने गायत्री मंत्र का जाप करना, चंद्रमा के सामने खड़े होकर अपने बालों को हल्का सा काटना, जिससे आपके बालों की लेंथ बढ़ जाती है, ये सब उपाय किए जाते हैं। पूर्णमासी वाले दिन यूं तो शाम के समय पर ज़्यादातर लोग जो है सत्यनारायण भगवान की कथा करते हैं, लेकिन मैं आपसे ये नहीं कहूँगी कि पूर्णमासी वाले दिन मैं आपको एक उपाय बताऊँगी जिसे करने से ऐसा हो जाएगा, जिसे करने से वैसा हो जाएगा।
पूर्णमासी पर अपनी माँ को पैसे ज़रूर दें। पूर्णमासी से अपनी, पूर्णमासी वाले दिन अपनी माँ से चांदी की कोई चीज़ ज़रूर लें। पूर्णमासी वाले दिन अगर आपकी माँ की आर्थिक स्थिति सही ना हो, वो आपको चांदी की कोई चीज़ ना दे सके, तो पूर्णमासी के पूर्णमासी बेटियों को, माओ को उनके घर जाकर चावल दे के आने चाहिए। जो माएँ पूर्णमासी पर अपनी बेटियों को जाकर चावल देकर आती हैं, उनकी बेटियां सदा खुश, सुहागन और संपन्न रहती हैं। अपने माता-पिता को पूर्णमासी पर तीर्थ करवाना चाहिए। अपने माता-पिता को तीर्थ ना करा सके तो उनकी छोटी-मोटी ज़रूरत की हर चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। पूर्णमासी वाले दिन बच्चों को, क्योंकि बच्चे लॉकडाउन का टाइम है, घर पर बैठे हैं, उन्हें कहना चाहिए कि ऊपर छत पर जाओ या बालकनी में जाओ या बाहर जाकर चंद्रमा को प्रणाम करके उनके दर्शन कर कर आओ और खड़े-खड़े एक ही जगह पर छः परिक्रमा या ग्यारह परिक्रमा मिनिमम कर लो। अगर आप बच्चों के अंदर संस्कार डालेंगे और बच्चों को बुद्ध पूर्णिमा के बारे में बताएंगे तो आपके बच्चों को इसके बारे में पता चलेगा। और मैं डॉक्टर वाई राखी सुबह ग्यारह से बारह बजे के बीच में दो मिनट का एक उपाय बताऊंगी आपको, जो आपको हर दोपहर को मिल जाता है, जिससे आपकी ज़िंदगी में ज़बरदस्त बदलाव आता है। पूर्णमासी मन को खुश करने वाली है। आपके घर में जितनी भी मूर्तियां हैं, अगर आप में क्षमता हो तो इन्हें धो धा कर अपने घर की छत या बालकनी में उस जगह पर ज़रूर रखें जहां पर पूर्णमासी पर चंद्रमा की रोशनी दिख रही हो। पूर्णमासी पर ऐसे व्यक्ति को कोई भी चीज़, दूध या खाना या सब्जी चंद्रमा की रोशनी में थोड़ी देर रख कर खिलानी चाहिए, जिससे घर में बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। पूर्णमासी में अपने पर्स को थोड़ी देर चंद्रमा की रोशनी में खोलकर फिर उसमें बंद करके रख देना चाहिए। पूर्णमासी पर चंद्रमा को धूप अगरबत्ती ज़रूर दिखानी चाहिए। याद रखिए, ये वही चंद्रमा है जिसका बेसब्री से इंतज़ार करती हैं आप करवा चौथ वाले दिन। अगर चंद्रमा के पूर्णमासी के पूर्णमासी केवल दर्शन ही किए जाएं तो आपकी बहुत सारी मनोकामनाएं पूर्ण हो सकती हैं, आपका मनोबल बढ़ सकता है। अगर आपने ओपल का लॉकेट पहना हुआ है तो थोड़ी देर पूर्णमासी वाले दिन छत पर जाकर लॉकेट को ऐसे कर कर आपको चंद्रमा को दिखाना चाहिए। चंद्रमा को लगातार टुक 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 एक ही नज़र देखना चाहिए। और चंद्रमा के सामने अगर पति पत्नी दोनों हाथ में हाथ डालकर एक साथ बैठ जाएं और प्यार की कस्में और वादे खाएं तो उनकी रोमांटिक लाइफ बहुत अच्छी होती है। चंद्रमा की रोशनी के अंदर आपको सफ़ेद रंग के कपड़े पहनकर, और वो भी बिल्कुल गीले कपड़े पहनकर या सफ़ेद रंग के कपड़े पहनकर छत पर चले गए और एक बाल्टी पानी डालकर, गंगा जल डाल के चंद्रमा की रोशनी में नहाने से मानसिक रोग खत्म होते हैं, डिप्रेशन खत्म होता है, एंजाइटी खत्म होती है। चंद्रमा की रोशनी में खड़े होकर हनुमान चालीसा ज़ोर ज़ोर से पढ़ने से आपका मनोबल मजबूत होता है, आपको डर और भय नहीं लगता। पूर्णमासी महीने में एक बार आती है। जो पूर्णमासी के व्रत रखता है वो लक्ष्मी जी का विशेषकर प्रिय होता है। आपको पता है बहुत सारे जगहों पर तो ऐसा किया भी जाता है, आप अपने घर की छत पर पूरी तरह से व्यवस्थित रूप से लाइटें, गद्दे सब बिछा लीजिए और चंद्रमा की रोशनी में बैठकर श्री सत्यनारायण भगवान की कथा कीजिए। परिवार को, लोगों को, दोस्तों को, रिश्तेदारों को बुलाइए और वहीं बैठकर सारे लोग सात्विक भोजन कीजिए। ओए, हुए जिंदगी का आनंद आ जाएगा। आपको पता है पूर्णमासी की जब पूर्णिमा पर चांद पूरा होता है, जब पूरा चांद दिखाई दे तब उस टाइम पर आपको एक हवन करना चाहिए, खासकर लक्ष्मी की प्राप्ति के लिए। ऐसा अगर लगातार आप बारह पूर्णिमा वर्ष भर में करते हैं पंडित को बुलाकर नियमित रूप से, तो आपके घर से लक्ष्मी कभी जा ही नहीं सकती। लेकिन एज पर नियम ये हवन या तो आपके घर की बालकनी में होगा, या छत पर होगा, या खुले मैदान में होगा, या किसी ऐसे मंदिर में होगा जहाँ से दिखाई दे, लेकिन हो वहाँ पर जहाँ आप यहाँ बैठकर हवन कर रहे हो, ठीक ऊपर आपके आपको चंद्रमा के दर्शन हो रहे हो। इससे माँ लक्ष्मी बेहद प्रसन्न होती हैं और आपको मन इच्छित मन वांछित फल देती हैं। और ऐसा भी कहा जाता है ऐसे में लक्ष्मी कभी घर से बाहर निकलती नहीं। ऐसा भी कहा जाता है कि अगर पूर्णिमा पर चंद्रमा की रोशनी के अंदर केवल बैठकर कमल गट्टे पर हम अगर एक एक माला लक्ष्मी जी की कर लें, हम लक्ष्मी चालीसा पढ़ लें, लक्ष्मी सहस्त्र नाम का पाठ कर लें, विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कर लें और हम विष्णु चालीसा पढ़ लें, तो भी लक्ष्मी बहुत खुश होती है। ज़रूरी नहीं है कि बहुत सारा पैसा खर्च करने पर ही भगवान आपको मिलते हैं। पूर्णमासी की रात को कई तरह के उपाय किए जा सकते हैं, धन प्राप्ति के, मन के, सुख के, शांति के, एंजाइटी को दूर करने के, मन को खुश रखने के, लव मैरिज के और प्रसन्न रहने के। घर के अंदर सुख और शांति के लिए भी सारा परिवार सो जाए। पहले ज़माने में तो लोग छत पर ही सोया करते थे, तारे गिना करते थे, तारों को देखते थे, बड़ी अच्छी हवा चलती थी, चंद्रमा को देखा करते थे। शायद मुझे लगता है यही कारण था कि मानसिक रोग कम थे, शायद यही कारण था कि अंडरस्टैंडिंग आपस में प्यार मोहब्बत की बहुत थी, शायद यही कारण था कि उनका चंद्रमा बड़ा स्ट्रांग था, शायद यही कारण था कि वो दिल से ना बड़े खुश और पॉजिटिव रहते थे। अगर आपको नेगेटिव लगता है तो चंद्रमा की रोशनी में नहाना शुरू कर दीजिए। नहाने के लिए साबुन वाबुन नहीं लगाना, केवल एक लोटा जल, सफ़ेद रंग के कपड़े पहनकर छत पर चले जाइए और वो अपने ऊपर डाल लीजिए और वहीं खड़े होकर एक बार चंद्रमा की माला जाप कर लीजिए। मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। कमेंट्स में जय माता दी लिखिएगा। अपने परिवार का अपना ध्यान रखिएगा। घर का कोई भी एक शख्स छत पर जाकर चंद्रमा को नमस्कार प्रणाम कीजिएगा। अपने परिवार की सेहत मांगिएगा। कोई एक कर ले फल जाएगा और आपकी तरफ से मैं ये काम ज़रूर कर लूँगी। घर में जितनी भी मम्मियाँ हैं उनको मैं चरण स्पर्श करती हूँ और प्रणाम करती हूँ। जय माता दी।